नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपको एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल एयारेकेडमी में तो दोस्तों आज हम और टिकल्टर का चौथा पार्ट लेकर आएं और आज मैंगो की क्रॉप का कल्टिवेशन कैसे किया जाता है उस पर जो इंपॉर्टन करें और वीडियो को लाइक करें तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले है कॉमर्शियल क्लीफा tips meeur मेजर फ्रूट hm, उनोंका प्रोपेकरेशन कैसे किया जाता है वह तो सिans का प्रोपेकरेशन होता है भाई सीट या फिर एइयर लेरिंग के द्वारा जो commercial propagation होता यह एंनका और जो gradually होता होता है हाड़्वोट cutting के द्वारब आपक होचा जाता है पुम्गरैनेट का cutting के द्वारा यह फिर एयर लेरिंग के द्वारा करते हैं और जो टी होती है उसका मुश्यासं वट कटिंग किया जाता है डेट पाम जो होता है वो आप सूट या फिर सकर्स के द्वारा पाइनेपल का भी सकर्स के द्वारा करते हैं या फिर स्लिप्स के द्वारा इश्ट्रोबेरी का हम रनर्स के द्वारा प्रपगेशन करते हैं आउला जो होता है उसका हम टी बडिंग या फिर प्रोट्टा का इन आर्चिंग के दवारा तो यह प्रोपगेशन मेंत्ड़ जल doable highly पूचे जाते है कॉमर्सिय E あの मैंति कि किसका किसके द्वारा होता था है ठी इप एफ नंत пон्ट जो हogeneous का कोफी और जामून होते हैं इनका शीडे कोड़न तो चलिए अब है important family of the fruit crop तो family और potential name दिये हुए fruit crop के तो वो देखते हैं तो bromeliasi family का जो है pineapple जिसका नाम है ananas cosmos next है cashew जो है anacardiasi family का anacardium occidental next है custard apple ananasi family का ananas isquamosa caronda eposynesica carissa carandus फिर avocado lauresi family का persia americana fig morasi family का ficus carica strawberry rogesi family का phrageria ananasas bell rotasi family का agel agio marmolios leechi sapendiasi family का leechi sinensis फालसा जो है वो tiliasi family का gravia subniquelis और जो coffee होता है वो rubesi family का coffee robusta अब आप food production की बारे में बात करेंगे तो आज हम discuss करेंगे mango के fruit production के बारे में जिसका नाम है हमारा महिंगी फेरा इंडिका और यह anacardiasi family में आता है known as national fruit of India या फिर king of fruit तो इंडिया का जो national fruit है वो भी हमारा mango है और इसे king of fruit या फलों का राजा भी कहते हैं इसका जो fruit type होता है वो होता है true और जो इसका origin है वो है इंडो बर्माच दीजन जो है वो mango का origin है edible part जो होता है वो होता है mezo carb जो बीच का भाग होता है वो हम खाते है mango में इसलिए उसका जो edible part होता है वो mezo carb होता है highly cross pollinated है यह highly cross pollinated है और इसका जो cross pollination होता है वो mainly house fly है घरेलो मक्की के द्वारा होता है इंडिया जरेंक इन mango production में इंडिया पहले नंबर पर है और state की बात करें तो यूपी हमारा पहले नंबर पर है इंडिया में और mango is the richest source of vitamin A का rich source है रूमानी यूज़ फर ड्वार्फिंग इफेक्ट इंडिया रूमानी root stock है इसका यूज़ होता है या root stock क्या कहते है रूमानी एक gene type है जिसको हम क्या करते है ड्वार्फिंग इफेक्ट के लिए यूज़ करते है किसमें दसहरी वराइटी में major paste जो mango का होता वो होता mango hopper आपको बाहर से तो जो mango होगा वो आपको अच्छा दिखेगा और कोई भी उसमें softness नहीं दिखेगी लेकिन जब आप अंदर उसे काटते हैं तो अंदर आपको softness दिखती है जो कि spongy tissue कहलाता है और वो होता है convection heat की वेज़े से internal fruit necrosis जो हता है वो boron की deficiencies होता है deblosoming is done for control of more formation तो deblosoming करते हैं किसके लिए mall formation के control करिए clustering और जुमका in mango is due to low temperature तो low temperature के वेज़ेस क्या होता है जो inflorsions होता है उनमें clustering हो जाती है गुच्छे टाइप में बंच टाइप में बन जाते है improper pollination और poor fertilization भी इसका रीजन है mango is the climatric and tropical fruit तो यह climatric fruit है जो की तोड़ने के बाद भी पेड़ से लग करने के बाद भी पक जाता है इन mango only 0.1% flower develops fruit to maturity तो इसमें जतना flower आता है उसका 0.1% fruit ही mature हो पाता है अगर पूरा का पूरा fruit आए तो फिर बहुत जाद हो जाएगा इसका सिर्फ पावर सिर्फ 0.1% fruiting ही होती है विएस्टी वैपर हीट treatment is mandate for disinfection of mango against fruit flies and stone bevel तो stone bevel और fruit fly के लिए वैपर हीट treatment का यूज करते है कन्यकुमारी और मदुरेई डिस्ट्रिक और तमिलनाड प्रोड्यूस टू क्रॉप आप मैंगो इन आ येर तो कन्यकुमारी और मदुरेई डिस्ट्रिक में क्या होता है और ये मेली महराष्ट्र में उगाए जाती है प्रोपेगेशन ऑफ मैंगो इस डन वाइद मेथर वीनियर गाटिंग और इसका जो प्रोपेगेशन होता है वह वीनियर गाटिंग के द्वारा होता है साइस उगनदा it is regular veering variety and free from mall formation तो मैंगो में क्या होता है जनरली कि एक साल ज्यादा फ्रोटिंग होती है एक साल बहुत ज्यादे और फिर नगलिक्लिक जिवल फ्रोटिंग होती है तो ये कहलाती है अट्टर्नेट लेकिन जो साइस उगनदा वराइटिया उसमें regular veering होती हि मींज हर साल फ्रूटिंग होती है इसमें स्वाइल इसके लिए लूमिस ओफिल इसके लिए अछ्छी होती है और इसका जो ट्राइब है वो है जून जुलाई इसमें 10 से 12 मिटर रखते हैं आम्रपाली के लिए रखते हैं डाइ मीटर इसलिए ये क्या है डेंसिटी सगन डेंसिटी में इसको उगाय जा सकता है 1000 प्लांट्स पर हेक्टेर में आते हैं आमरपाली के अब ये प्रोपेगेशन तो कामर्सियल मेथड जो है प्रोपेगेशन को हो है बीनियर ग्राप्टिंग जिसको करते हैं अप्रेल से अक्टूबर तक और जो रिसेंट मेथड है वो है एपिकोटाइल स्टोन ग्राप्टिंग जो की महाराष्ट में यूज होता है कौंकर के महाराष्ट में इन आर्छिंग और इन आर्चिंगं और सॉप्ट वॉड ग्राप्टिंग है मैंगों में अब वराइटे और उन पर लिखेकि के सिस्पोर्ट के लिए निर्यात के लिए बहुत ही ज्यादा यूज होती है और इसका मेंली निर्यात होता लेकिन इसमें क्या है कि स्पॉंजी टिस्व बहुत जल्दी होता है चौशा जो स्वीटेस्ट वराइटी लेट वराइटी ऑफ मंगो तो यह सबसे पल्ली की बात करें तो most commercial variety of आंद्र प्रदेश की है ये वराइटी Bombay Green की बात करें earliest variety of North India की early variety है केसर इट है गुड प्रोसेसिंग कॉलिटी तो इसकी प्रोसेसिंग कॉलिटी बहुत अच्छी होती है ये गुजरात में popular लंगरा की बात करें नॉर्थ इंडियन वराइटी है ये और ये इट है इस characteristics of turpentine निरंजन जो है off season variety है तो निरंजन क्या है कि जैसे mainly इस time पर mango का कल्टिवेशन होता है या mango की फ्रूटिंग होती है लेकिन जो निरंजन होती है इसकी फ्रूटिंग सरदियों के बाद होती है means off season में इसकी फ्रूटिंग होती है अक्टूबर में लाल सिंदूरी जो है powdery mildew resistant variety है ये और ये new variety है नीलम जो है ideal for long transport जब export या import करते हैं तो long transport के लिए एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक दूरी तक जाने के लिए इसका यूज होता है two crops are taken in a year और दो crop एक year में ली जा रखती है Edward जो variety resistant to anthracnose resistant है और जो फजली है वो commonly grown in बिहार and waste बंगाल फजली जो है बिहार और waste बंगाल में यूज होती है hybrid variety की बात करें तो arka unmol जो है यह alphanso और जनाधर पसंद का cross है और यह free from spongy tissue arka पुनीत की बात करें alphanso into baganpalli और यह यह भी spongy tissue से free है arka aruna की बात करें baganpalli into alphanso यह भी spongy tissue से free है रतना की बात करें नीलम unfanso यह भी spongy tissue disease से resistance है तो यह जो bracket में है यह इसके संकेत दिये हुए जैसे nar का मतलब नीलम alphanso और आरकमी सरतना aba का मतलब alphanso baganpalli arka puneet तो इस तरह यह इसके code दिये गए है आमरपाली की बात करें दसहरी into neilam dna दसहरी नीलम into आमरपाली dwarf susceptible for high density planting के लिए आमरपाली की उज़ता धाइंटु धाइंटु धाइं मीटर स्कॉयर में इसकी जो है planting होती है सिंदु जो है रतना अलफांसो फर्स सीडिलेस व्राइटी in the world तो यह कहा है सीडलेस व्राइटी है आमकी मलिका की बात करें तो नीलम into दसहरी high vitamin content होता है इसमें size उगंदा की बात करें तो तोता परी इंटु केसर और यह new hybrid व्राइटी ओप मैंगो तो इसमें सब ज़्यादा मैंगो व्राइटी तो नॉर्थ इंडियन व्राइटी की बात करें दीजार alternate wearer mono embryonic और self immune compatible तो नॉर्थ इंडियन व्राइटी ज्याद अतर क्या होती है alternate wearing वाली south इंडियन व्राइटी की बात करें तो दीजार regular wearing और poly embryonic तो यह regular wearing होती हर साल फूटिंग जेती है और poly embryonic होती है अब regular wearing वराइटी कौन-कौन सी है नीलम और तोता परी जो है वह regular wearing वराइटी है means यह हर साल फूटिंग होती है इनमे alternate wearing में बाकी की जैसे लंगरा हो गए दसायरा हो गई दसायरी हो गई यह हमारी alternate wearer type की है और off season bearing इसमें निरंजन और मधुली का जो है यह आप सीजन में क्या करती है फूटिंग करती है poly embryonic variety की बात करें तो गोवा बेलारी चंद्रकरन मलगोवा यह जो है हमारी poly embryonic variety है चलिए आप बात करते हैं इंसेक्ट पेस्ट की तो सबसे पहला हमारा जो पेस्ट हो है mango मिली बग जिसका नाम है dress चा महेंगी फेरी और यह फैमली मारगो डीटी का है it is major paste of mango ती यह major paste यह हंद्यश्ट में निंफ एडल्ट्स को सख लेते हैं इसके मैंनेजमेंट के लिए एलगा थेन बैंडिंग करते हैं 30 sama 45 cm wide 30 cm above ground तो इसमें क्या क्रांद ट्रंक में हम क्या कर देते हैं बैंडिंग कर देते हैं और स्प्रेज इा फिर इसमें करते हैं धियुंटा, एक क्ले पाता है और इसमें क्लेक्षार करें वेक्ट पर इबात करें वेक्ट्रोर करें रूफो मैकिलाटा फूट düny जो होता है वेक्ट्रोसिंर और इस यूज वापर हीड travelling इसके लिए वेपर हीड़ करते हैं this is quarantine DI определ sanct jay sequence के लिए बहुत important paste है डीजी के बात करें तो सबसे पहला पाउडरी मिल डी 이상 इंप्वाइज के लिए ऑडियम महेंगी- यह Shivery during February और March में क्या होता है इसका जो प्रकोफ होता है वो जादा होता है इसके लिए हमें क्या करना चाहिए कैरा थी 0.1% का स्प्रे करना चाहिए नेक्स्ट है Anthrakenose जो है Collatto Trichum Glow Esporides receiver in humid and high rainfall area तो humid या नमी वाले एरिया में या फिर जहाँ पर ज्यादा rainfall होता है वहाँ पर इसका attack भी ज्यादा होता है next है mango mall formation जो की fugarium only फॉर्मी वराइटी सुगूल टियनाना के द्वारा होता है और vegetative and floral इसमें भी क्या होता है जो inflorescence होते है उनकी bunching हो जाती है या फिर clustering हो जाती है इसलिए bunchy top appearance वहाँ पर होने लगता है it is a serious problem in North India और North India में इसका attack ज्यादा होता है जैसे Punjab, Delhi और UP Bombay green and chausa are more susceptible और Bombay green और जो chausa होती है उसमें ये ज्यादा होता है उस inflorescence को remove कर देना चाहिए और spray की बात करें chemical की बात करें तो मैंको जेब का spray करना चाहिए या पिर NAA भी इसके लिए यूजफुल नेप्थलीन, acetic acid या planof fix के नाम से आता है मार्केक में 200 ppm का इसका क्या करना चाहिए body stage पर हमें spray करना चाहिए तो ये भी एक important cure है इसका अब है physical disorder कौन कौन होते है तो इसमें होता है एक पहला black tip due to the deficiency of boran boran की कमी से black tip होता है near brick cleans distal end of affected fruit get turned black and become hardened तो आपने देखा होगा आम के नीचे दो distal end होता है means नीचे वाला tip होता है जो वहाँ पर क्या होता है black spot बन जाता है जिसे एक प्रकार से गाउं में कोईली रोग भी का जाता है तो ये इसी वज़े से होता है कि जो धुआ होता है हमारे इट के भट्टों का उसकी वज़े से ये होता है और boran की deficiency से भी होता है smoke of brick kilns containing gases like CO, CO2, SO2 and acid lins are responsible for this तो इसका जुआ इसके लिए responsible होता है और वहां के tissues में क्या होता है जहां पर black हो जाता है वहां necrosis हो जाती है और फिर वो आम हमारे कंजमसन के लिए useful या अच्छा नहीं रह जाता है management की बात करें तो orchard planting away from brick kilns at least 1 km तो इट के भट्टों से हमें कम से कम 1 km दूर जो हमारा orchard है वो होना चाहिए 3 spray of borax अगर borax की कमी से भी होता है तो इसमें क्या करते हैं borax 0.6% की 3 spray भी करते हैं एक before flowering flowering के पहरे दूसरा flowering के time during flowering और तीसरा fruit setting के time borax में जो हमारा 11% बोरान पाए जाता है next जो disorder हुओ है spongy tissue due to soil heat convection तो इसमें क्या होता है soil heat convection की वज़े से high temperature की वज़े से spongy tissue हो जाए ये major problem होती है कि इसमें alphanso जो बराइटी है उसकी ये major problem है fruit from outside look normal but inside a patch of flesh become spongy yellow इस तो बाहर से तो आपको नॉर्मल दिखेगा fruit hard रहेगा चूने में भी hard लगेगा आपको लेकिन अंदर जब आप उसको काटेंगे तो कहीं कहीं पर वो क्या होगा की कुछ portion ज्यादा yellow होगा और वहां के जो tissue जो एकदम soft होंगे yellowish हो गया होंगे spongy type के हो गया होगे तो वह हमारे कलाता है spongy tissue it is also known as internal breakdown इसे internal breakdown भी कहते हैं इसके लिए जो resistant वराइटी होगे नीलम और दसारी आर आलमोस्ट फ्री फ्रॉम तो नीलम और दसारी इससे लगबग फ्री है other new resistant वराइटी अरका अरुना, रतना, अरका पुनीत अरकान मोल ये भी spongy tissue से फ्री है leap scratching एक होता है जो कि deficiency of potassium की वज़े से होता है और इसके लिए क्या करेंगे फिर potassium की deficiency के लिए potassium sulfate का 5% का spray करते हैं next है internal necrosis जो कि boron की deficiency होता है तो इसके लिए भी borax का spray करते हैं alternate bearing disorder होता है तो on year जो होता है जिस साल fruiting होती है, flowering होती हो bearing flowering year होता है जो वो on year कहलाता है और off year जो जिस साल flowering नहीं होती हो it is problem especially in दसाहरी लंगरा और चौसा तो नौर्थ इंडिया में ये लगबग दसाहरी लंगरा और चौसा की main problem है management की बात करें तो application of कल्टार या पैकलो बिट्रा जौल it includes flower तो कल्टार या पैकलो बिट्रा जौल का यूज करते है planting regular bearing varieties या तो फिर इसका जो सबसे अच्छा उपाए है उसके लिए हम क्या करते है regular bearing type की वराइटी का ही orchard त्यार करते हैं आमरपाली हो गया नीलम हो गया रतना हो गया तो दोस्तों ये आज का हमारा horticulture का lecture था और mango की crop आज हो गई next हम बनाना और पॉंग ग्रैनेट की crop लेकर आएंगे तो अच्छे से पढ़ते रहिए तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद